दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे परिवार LEARNING DAY पर। और दोस्तों मैं हूं आपके साथ आपका अपना दोस्त सौरभ ओझा। दोस्तों Applied Physics के इस Alfa, Alfa Class में आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत वेलकम है। मैं आपका दोस्त सौरभ ओझा आपका स्वागत करता हूं। पास आप पक्का होंगे। क्यों पास होंगे? क्योंकि पेपर के एक दिन पहले वाली क्लास अगर कुछ भी नहीं पढ़ा है तो बस जितना आज हम इस क्लास में बताने वाले हैं आप इतने प्रश्नों पर बहुत अच्छे तरीके से फोकस कर लीजिए। Alfa Class आपको पास 100% करवाएगी। इसके साथ ही साथ एक क्लास और आपको मिलेगी मास्टर क्लास, उस मास्टर क्लास को भी आप देख लेंगे। ये 2 से 3 क्लास ऐसी है और एक क्लास आपको मिलेगी टॉप 15 क्वेश्चन की। ये 3 क्लास अगर आप देख लेते हैं और जितने क्वेश्चन हमने आपको बताए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर आप उतने प्रश्नों को तैयार कर लेते हैं तो polytechnic 1st Semester के Applied Physics में आप 110% पास हो जाएंगे। तो चलिए आइए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं Alfa Class के आज के इस वीडियो को, जिसमें हम बताने वाले हैं आपको बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उसके पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों को शेयर नहीं किया है तो तुरंत कर लें, क्योंकि LEARNING DAY ही एक ऐसा चैनल है जो आपको polytechnic 1st Semester की कंप्लीट तैयारी करवा रहा है बिल्कुल फ्री में, बिना किसी पेड बैच के। तो चैनल को सपोर्ट करें, दोस्तों को शेयर करें और entrance exam के साथियों को भी चैनल से जरूर जोड़ें। हमारे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, WhatsApp Group पर जुड़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से आप जुड़ सकते हैं। जो पहला क्वेश्चन है, कह रहा है जड़त्व आघूर्ण का नियम, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। इसके बहुत सारे नियम हैं, जिनमें से एक डिस्क का नियम होता है, गोले का नियम होता है। ये सारे नियम आपको पता होनी चाहिए। और इसके साथ ही साथ आपको जड़त्व आघूर्ण क्या होता है, इसकी परिभाषा, इसका जो सूत्र होता है वो आपको पता होना चाहिए। दूसरी चीज आता है मात्रक, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट मात्रक, कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट राशियां जिनके मात्रक, मात्रक आपको पता होना चाहिए। और जो मात्रक के तीन पद्धतियां हैं, एम के एस, एफ पी एस और सी जी एस, ये तीनों मात्रक आपको, ये तीनों पद्धतियां आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद का जो क्वेश्चन आता है घर्षण गुणांक क्या है, तो घर्षण गुणांक आपको पता होना चाहिए, आपको दे देगा। थीटा इज इक्वल टू पैंतालीस डिग्री के लिए घर्षण गुणांक क्या होगा, तो घर्षण गुणांक होता है टेन थीटा। 45 डिग्री रख दोगे, टेन पैंतालीस की वैल्यू 1 होती है, तो इसके लिए जो, अ, घर्षण गुणांक होगा उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 1। इस पर आधारित क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। कार्य ऊर्जा प्रमेय आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि कार्य ऊर्जा प्रमेय एक ऐसे इंपॉर्टेंट प्रमेय है जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है। इसके लिए जो W होता है, W इज इक्वल टू होता है डेल के के। केपलर का नियम आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप हैशटैग बना सकते हैं, बहुत बार रिपीट हुआ है केपलर का नियम। अगला जो नियम है बर्नौली का नियम, जिसके लिए हम P धन रो जी एस धन एक बटे दो रो बी स्क्वायर पढ़ते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। और केपलर के नियम को जो तीन नियम हैं, पहला कक्षीय वेग का नियम, क्षेत्रीय वेग का नियम और T square is directly proportional to R cube, ये तीनों आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, जिसको हम परिक्रमण काल का नियम बोलते हैं, तीसरे वाले नियम को। तो बर-, आपका केपलर को, केपलर का ये तीनों नियम और बर्नौली की प्रमेय आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए, क्योंकि केपलर का नियम भी पाँच नंबर में आएगा, बर्नौली की प्रमेय भी आपको से पाँच नंबर में आएगी। और अगर कार्य ऊर्जा प्रमेय आपसे पूछेगा, पूरा विस्तार से प्रूफ करने के लिए पूछेगा, तो यह भी क्वेश्चन पाँच नंबर में ही आपके एग्जाम में आने वाला है। अगला जो नियम होता है, अगला जो क्वेश्चन है आपका, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम क्या है। दोस्तों ऊष्मागतिकी के जो नियम है, प्रथम नियम आपसे पूछ लेगा ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम क्या है, इसको आप विस्तार से लिखिए। दूसरा आपसे पूछ सकता है कि यह किसके संरक्षण पर आधारित है, या अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछेगा तो ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है या फिर दो नंबर में ये क्वेश्चन पूछ सकता है। तो बेसिक सी चीज़ है, प्रथम नियम ऊष्मागतिकी का आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, रट लेना है, समझ लेना है, ठीक है ना। हम केवल क्वेश्चन इसलिए करवाते हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो और आप कम टाइम पे क्वेश्चन देख करके इसकी पीडीएफ आप हमारे साथ टेलीग्राम WhatsApp Group पर लेकर के, WhatsApp Group से लेकर के आप सेल्फ स्टडी करके अपने आप को स्ट्रांग बनाएं ताकि आप एग्जाम में बहुत अच्छे तरीके से पास हो जाएं। आदर्श द्रव क्या है इस पर पूछता है, दो नंबर में डिफिनीशन लिखने को आ जाएगी कि आदर्श निम्न पर टिप्पणी करिए, फिर आपको दे देगा आदर्श द्रव पर, धारा रेखीय प्रवाह पर, और एक होता है आपका प्रक्षुब्ध प्रवाह, उस पर टिप्पणी करने को आपको बोलेगा। और ये सारे क्वेश्चन आपको दो नंबर में मिलने वाले हैं। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन कहता है न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम लिखो। दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए आपको पता होना चाहिए कि F is equal to G M one M two upon R square. एक तो ये आप बता सकते हैं गुरुत्व, न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम। और दूसरी चीज़ आपसे जो पूछता है कि जो यहाँ पर जी है, जी का आप मात्रक निकाल करके बताओ, और कभी-कभी एक नंबर में आपसे जी की वैल्यू पूछ लेता है। तो एक क्वेश्चन से ये तीन चार अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम में फिजिक्स से। अब मैं कुछ थोड़ा सा आपको और नीचे ले चलूंगा और कुछ और नए क्वेश्चन मैं आपको दिखाने का प्रयास करूंगा। फिर से हम उस हिंदी वाले पोर्शन पर पहुंचेंगे। ये जो क्वेश्चन कह रहा, कह रहा कि application of friction in brake system, जो ब्रेक सिस्टम है उसका फ्रिक्शन आपको brake application of friction, friction का अनुप्रयोग आपको ब्रेक सिस्टम में, किसी भी मूविंग व्हीकल में, बाईसाइकिल में, स्कूटर में, कार में, ट्रेन में पता होना चाहिए कि फ्रिक्शन किस तरीके से काम करता है। फ्रिक्शन किस तरीके से काम करता है, ब्रेक फ्रिक्शन का ब्रेक सिस्टम क्या कह, काम कैसे काम करता है मूविंग व्हीकल में, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपसे एप्लीकेशन पूछेगा तो ये पाँच नंबर में या फिर तीन चार नंबर में पूछेगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ लेना। बहुत मैक्सिमम मुझे लग रहा है कि दस मिनट में आप इसको कंप्लीट कर लोगे, बस बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। अगला जो क्वेश्चन कहता है कि work done in moving an object on horizontal and inclined plane for rough. जैसे आपसे क्वेश्चन क्या आता है, ऐसे एक इंक्लाइंड आपको ऐसे बना देगा और इस पर एक ऑब्जेक्ट ऐसे आपको ऊपर भी खिसकता हुआ दिखा सकता है, नीचे भी खिसकता हुआ दिखा सकता है। बोलेगा कि इसके द्वारा जो वर्क डन होगा वो कैसे होगा, कितना होगा। तो ये क्वेश्चन आपका न्यूमेरिकल बेस्ड है और न्यूमेरिकल बेस्ड जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो तीन प्लस नंबर में ही आएंगे। तीन नंबर में भी आ सकता है, चार नंबर में भी आ सकता है और हो सकता है पाँच नंबर में भी आसान सा न्यूमेरिकल आ जाए।
तो इसका कॉन्सेप्ट आप समझ लेना, ये आपके फ्रिक्शन वाले चैप्टर का है, तो इसका न्यूमेरिकल कम से कम दो से तीन न्यूमेरिकल आप लगा लेना बहुत अच्छे तरीके से, सावधानीपूर्वक और ध्यानपूर्वक कम से कम दो से तीन न्यूमेरिकल आप सॉल्व कर लेना। जो अगला क्वेश्चन होता है दोस्तों, सदिश और अदिश राशियां आपसे पूछ लेता है कि सदिश राशियां क्या हैं, अदिश राशियां क्या हैं, आप इसको एक्सप्लेन करिए, पूरा एक्सप्लेन करने को बोल देगा, या फिर कोई एक राशि दे सकता है ऑब्जेक्टिव टाइप में और बोल देगा कि इसमें से निम्न में से कौन सी सदिश राशि है, या कह सकता है निम्न में से कौन सी अदिश राशि है। तो सदिश और अदिश राशियाँ भी आप पढ़ सकते हैं, मैक्सिमम पाँच से दस मिनट में सदिश और अदिश राशि आपकी कंप्लीट हो जाएगी। फिर अगला जो आता है टाइप ऑफ वेक्टर, वेक्टर के प्रकार कितने हैं ये आपको पढ़ लेना है। दोनों एक ही कॉन्सेप्ट से रिलेटेड हैं, दोनों स्केलर एंड वेक्टर वाले चैप्टर से हैं, इसको आप देख लेना। दूसरा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है, यहाँ से लगभग हर बार क्वेश्चन बना है दोस्तों, इसको आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ लेना है। Addition and subtraction of vector, triangle and parallelogram rule, मतलब जोड़ का घटाव का नियम, वेक्टर के वेक्टर के जोड़ और घटाव का नियम, कि वेक्टर जोड़ा कैसे जाता है, वेक्टर घटाया कैसे जाता है, इसका नियम क्या है। दो तीन नियम हैं, वो नियम आपको पता होने चाहिए। ट्रायंगल का नियम, त्रिभुज का नियम और समांतर चतुर्भुज का नियम, ये दोनों नियम मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। आपसे मैक्सिमम टाइम एग्जाम में यही पूछता है कि वेक्टर के ट्रायंगल नियम को आप परिभाषित करिए या वेक्टर के पैरेललोग्राम नियम को आप परिभाषित करिए। और ये क्वेश्चन आएगा तो तीन नंबर में मिनिमम आएगा ही आएगा। जितने क्वेश्चन हम बता रहे हैं, केवल इतने क्वेश्चन अगर आप दोस्तों कंप्लीट करके जाते हैं तो आप बहुत अच्छे तरीके से पास होने वाले हैं। LEARNING DAY हमेशा आपके लिए खड़ा था, खड़ा है और आगे खड़ा रहेगा। बस LEARNING DAY आपसे सपोर्ट मांगता है, क्योंकि हम किसी भी प्रकार का आपसे कोई पेड बैच आपको नहीं बेचते। तो बस हम इतना ही रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, दोस्तों को जरूर शेयर करें और हमें एक्स्ट्रा सपोर्ट करने के लिए आप polytechnic entrance exam 2024 के साथियों को चैनल के एंट्रेंस एग्जाम वाली लिंक ज़रूर भेज दें। यही हमारे लिए सबसे बड़ी अचीवमेंट होगी और यही हमारे लिए आपका सपोर्ट होगा। इम्पल्स एंड इट्स एप्लीकेशन, ये इंपॉर्टेंट है। इम्पल्स क्या होता है, ठीक है, और इसको आपको अच्छे तरीके से समझ लेना है, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन दोस्तों बनता ही बनता है कि इम्पल्स क्या होते हैं, ठीक है ना। ये सारे के सारे हम ऐसे क्वेश्चन और ऐसे टॉपिक आपको बता रहे हैं जहां से प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं। एप्लीकेशन से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनेगा, कम से कम आप एग्जाम जब दे करके आओगे तो देखोगे तीन क्वेश्चन मिनिमम, तीन प्लस क्वेश्चन एप्लीकेशन पर बेस्ड रहेगा। वो हो सकता है कि जैसे बर्नौली का प्रमेय मैंने बताया था, तो बर्नौली के प्रमेय का भी एप्लीकेशन आपसे पूछ सकता है, फ्रिक्शन का एप्लीकेशन और ये इम्पल्स का एप्लीकेशन, ये तीन एप्लीकेशन मैंने आपको बताया अभी तक, तो एप्लीकेशन आपसे पूछता ही पूछता है। फिर जो अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा, कह रहा difference between heat and temperature. ये क्वेश्चन अगर आएगा तो दोस्तों दो नंबर में आएगा, कह देगा कि हीट और टेम्परेचर में आप डिफरेंस बताओ। तो बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट होता है हीट और टेम्परेचर में, टेम्परेचर, टेम्परेचर हम सेंस कर पाते हैं, ठीक है, और जो हीट होता है वो टेम्परेचर के कारण ही फ्लो होता है, ये आपको पता होना चाहिए। हीट क्या है, टेम्परेचर क्या है, आप देख लेना एक बार बुक से। बाकी मैंने आपको बता दिया कि टेम्परेचर के कारण ही हीट का आदान प्रदान होता है या हीट का ट्रांसफ़र हमेशा टेम्परेचर के कारण ही होता है, ये आपको पता होना चाहिए। Scale of temperature, scale of temperature से न्यूमेरिकल आपके क्वेश्चन में, आपके पेपर में आ सकता है दो नंबर का। कोई भी डिग्री सेल्सियस में वैल्यू दे देगा, उसको बोलेगा कि भाई आप फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करो या फिर केल्विन में कन्वर्ट करो, या फ़ारेनहाइट में दे देगा, बोलेगा केल्विन में कन्वर्ट करो। तो ये होता है स्केल ऑफ टेम्परेचर। जो तीन या चार मेन स्केल होते हैं, मैक्सिमम हम मेन तो तीन ही मानते हैं, डिग्री सेल्सियस, फ़ारेनहाइट और केल्विन। तो इन तीनों का आपको एक दूसरे में इंटरचेंज करने वाला जो सूत्र होता है C upon five is equal to K minus दो सौ तिहत्तर बटे नौ, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। अब उसके बाद जो अगला क्वेश्चन आपका बनता है, use of heat conduction in daily life. जो हीट हमारा कंडक्शन होता है, इसका डेली लाइफ में हमारी यूज क्या है, आप एक तरह से इसको भी एप्लीकेशन ही बोल सकते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। ऊष्मा का जो कंडक्शन का होता है उसको डेली लाइफ में हम कैसे यूज करते हैं, जैसे धूप हम लेते हैं, धूप लेने से हमें एनर्जी मिलती है, धूप लेने से जो कुछ गीले चीज़ें होती हैं वो सूख जाती हैं, हीट के कारण ही हम खाना पका पाते हैं, खाना पका के खाते हैं, तो ये डेली लाइफ में हीट कंडक्शन का यूज है। अब एक और यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि जो हीट का आउटफ्लो होता है या हीट का जो ट्रांसफ़र होता है वो कितने तरीके से होता है, सॉलिड में, ठोस में कैसे होता है, लिक्विड द्रव में कैसे होता है और गैस में कैसे होता है। तो चालन, संवहन और विकिरण, ये तीन मेथड होते हैं हीट ट्रांसफ़र के, ये आपको पता होने चाहिए और आप इसको पढ़ लेना। कभी-कभी होता क्या है दोस्तों, आपसे एक नंबर में ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछता है कि जो ठोस होता है, ठोस में ऊष्मा ट्रांसफ़र किस मेथड से होता है, तो ठोस में चालन से, और जो आपका द्रव होता है उसमें संवहन से, और जो आपकी गैस होती है उसमें विकिरण माध्यम से होता है। ये ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन मैंने देखा है बहुत बार बन जाता है, पूछ लेगा कोई भी एक पूछ लेगा और बोल देगा कि भाई इसमें किस माध्यम से होता है। तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पर भी हमें फोकस रखना है, इसीलिए मैं वो सारे इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही साथ एक जो और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि जो एक कैलोरी होता है ये कितने जूल के बराबर होता है। Most important most viral question है। आपको four point two into ten to raise ten to raise three joule के ये बराबर होता है, आपको ये पता होना चाहिए। क्लियर दोस्तों? अब अगले क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन आपका ये भी इंपॉर्टेंट है, आइसोथर्मल और एडियाबैटिक प्रोसेस क्या है। इसके साथ ही साथ आपको जो कार्नॉट साइकिल है, केवल कॉन्सेप्ट कार्नॉट साइकिल का और जो हीट साइकिल है, वो दोनों साइकिल आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये दोनों आइसोथर्मल और एडियाबैटिक जो दोनों प्रोसेस हैं, ये दोनों प्रोसेस कार्नॉट साइकिल और हीट साइकिल से ही रिलेटेड हैं। अब कुछ बच्चे को, कुछ बच्चों को समस्या होगी कि सर पूरा आप इंग्लिश में ही एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो नहीं भाई, इंग्लिश नहीं, ये बेसिक सी इंग्लिश है। आइसोथर्मल और एडियाबैटिक आपको पता होगा, एडियाबैटिक को एडियाबैटिक बोलते हैं, आइसोथर्मल को आइसोथर्मल बोल-, बोलते हैं, कार्नॉट को कार्नॉट ही बोलेंगे, ठीक है ना। तो इसीलिए ये सारी बेसिक इंग्लिश है, ये आपको पता होनी चाहिए कीवर्ड इंग्लिश के। अब इसके बाद अगर हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो जीरोथ लॉ First law, second law of thermodynamic, ऊष्मागतिकी का शून्य नियम, प्रथम नियम और सेकंड नियम, ये तीन नियम आपके syllabus में हैं। तीन के तीनों नियम इंपॉर्टेंट हैं। इन तीनों नियम में से कोई भी एक नियम आ जाता है, मोस्ट टाइम देखा गया है कि ये तो जीरो लॉ आता है या तो फर्स्ट लॉ, मतलब शून्य का नियम या तो फिर प्रथम का नियम, यही दोनों नियम में से कोई ना कोई एक नियम आपके एग्जाम में आ जाता है। बेसिक सा दोनों नियम है, बहुत सिंपल है, आप एक बार केवल कॉन्सेप्ट को देख लेंगे, सारी की सारी चीज़ें आपकी बुक में दी गई हैं। बस आप बुक से पढ़ो, किसी और Youtube channel की लाइव क्लास या कुछ और मत देखो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ LEARNING DAY से ले लो। और जो आपकी स्टडी है, आप अपनी स्टडी को सेल्फ स्टडी बुक बेस्ड बनाओ। क्वेश्चन जितने हम बता रहे हैं इतने क्वेश्चन आप तैयार कर लो। मास्टर क्लास, Alfa Class से बस आपकी, आप बिल्कुल बहुत अच्छे नंबर से दोस्तों थर्टी प्लस नंबर से आप पास होने वाले हो। इस बार फिजिक्स के एग्जाम में बिल्कुल आप गर्दा मचाने वाले हो, एक एक क्वेश्चन को आप तितली बनाने वाले हो, है ना। Zeroth law, first law, second law of thermodynamics आपको पता होना चाहिए। फिर जो अगला क्वेश्चन कहता है हीट इंजन क्या है, मैंने आपको इसके पहले जस्ट बताया था। हीट इंजन का केवल कॉन्सेप्ट आपसे पूछा है। आपके syllabus में यहाँ से न्यूमेरिकल वगैरह बाकी कुछ भी चीज़ें नहीं है, बस आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए हीट इंजन का। कार्नॉट साइकिल के लिए आपको जो भी थोड़ी देर पहले मैंने बताया आइसोथर्मल और एडियाबैटिक, ये दोनों प्रोसेस पता होना चाहिए, दोनों प्रोसेस पर बेस्ड ही है आपका कार्नॉट साइकिल। कार्नॉट साइकिल यहाँ भी यूज है और जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे अगले नेक्स्ट सेमेस्टर में जाएंगे, थर्ड सेमेस्टर में आपको थर्मल एक अलग से जो बुक मिलेगा, मतलब थर्मल का एक अलग से ही सब्जेक्ट होता है, वहाँ पर इन साइकिल का बहुत यूज होता है। Carnot cycle, heat cycle, Otto cycle, ये सारे साइकिल ऐसे हैं जो आपके डेली लाइफ से रिलेटेड हैं और हमें पता नहीं होता, तो आपको इसके कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट को समझ लेना है और फिर उसी बेसिक कॉन्सेप्ट के बेसिस पर आपको आगे लिखते चले जाना है। जो अगला क्वेश्चन है दोस्तों वो है स्टोक्स का नियम। इंपॉर्टेंट है, स्टोक्स के नियम के साथ साथ आपको प्रतिबल पता होना चाहिए, प्रतिबल क्या है, विकृति क्या है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जो प्रतिबल के दो टाइप होते हैं, है ना, ये दोनों टाइप भी पता होने चाहिए आपको। बहुत बेसिक है, आपकी जितनी भी फिजिक्स का पूरा का पूरा syllabus ही अगर आप बहुत अच्छे ध्यान से देखेंगे तो कोई बहुत टफ syllabus नहीं है मेरे भाई, बहुत आसान syllabus है, है ना, बस आपको अच्छे से पता होना चाहिए। अच्छा, ये क्वेश्चन इसके बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। बर्नौली के प्रमेय मैंने आपको ऊपर बताया था कि बर्नौली की प्रमेय क्या है आ सकता है, और आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि जो बर्नौली के प्रमेय है इसका एप्लीकेशन क्या है। कम से कम तीन क्वेश्चन आप एप्लीकेशन से रिलेटेड फिजिक्स में देखेंगे और आपको ये सारे के सारे एप्लीकेशन जो हम बता रहे हैं यही बेसिक एप्लीकेशन आपके syllabus में है, इतना आपको कंप्लीट करके जाना है कि बर्नौली के प्रमेय का एप्लीकेशन क्या होता है। जैसे हम फुहारे पर गेंद को रोकते हैं तो वो हो गया बर्नौली के प्रमेय का एक एप्लीकेशन के फुहारे पर गेंद रुकी रह जाती है। दूसरी चीज़, एरोप्लेन जो हवा में उड़ता है, आकाश में उड़ता है, हवा में उड़ता रहता है, वो भी बर्नौली के प्रमेय का एक एप्लीकेशन है। वहाँ पर प्रेशर एनर्जी प्लस स्थितिज ऊर्जा प्लस गतिज ऊर्जा तीनों का कांस्टेंट हो जाता है, इसीलिए एरोप्लेन आपका हवा में टिका रहता है, उड़ता रहता है। बर्नौली के प्रमेय के यही बेसिक एप्लीकेशन है। बस दो से तीन एप्लीकेशन आप कोई भी दो एप्लीकेशन आप देख लेना जो सबसे आपको आसान लगे, जिसको आप अच्छे तरीके से लिख सकते हो।
आप पास हो जाओगे, आपको नंबर पूरे के पूरे मिल जाएंगे। रेनाल्ड नंबर, रेनाल्ड नंबर क्या है, कभी-कभी पूछ लेता है रेनाल्ड नंबर क्या है, और कभी-कभी आपको एक कोई वैल्यू दे देगा, कोई भी वैल्यू आपको दे सकता है, पूछ लेता है कि इतनी अगर किसी भी द्रव का रेनाल्ड नंबर इतना है तो इसका प्रवाह कैसा होगा। रेनाल्ड नंबर के बेसिस पर हम प्रवाह को डिफाइन करते हैं, प्रवाह की वो धारा रेखीय प्रवाह है कि विक्षुब्ध प्रवाह है, ठीक है ना, ये आपको पता होना चाहिए। रेनाल्ड नंबर और रेनाल्ड नंबर का जो रेंज है वो रेंज पता होना चाहिए, कितने नंबर, कितनी वैल्यू, रेनाल्ड के कितनी वैल्यू पर कौन सा प्रवाह होता है, ये आपको पता होना चाहिए। ये सारी बेसिक चीज़ें हैं दोस्तों। रेनाल्ड नंबर आपसे एक नंबर में भी पूछ सकता है, दो नंबर में भी पूछ सकता है, मैक्सिमम टाइम दो नंबर में पूछेगा, और यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रेनाल्ड नंबर से बनता है आपके एग्जाम में। बहुत आसान है आपका syllabus, अगर आप ध्यान से पढ़ने बैठ जाएंगे तो मैं फिर से कह रहा हूँ कि दो से तीन दिन में आप पूरा का पूरा syllabus, दो से तीन दिन तो आपको मैंने बहुत ज़्यादा बता दिया, लगभग छः घंटे में आप पूरा syllabus कंप्लीट कर सकते हैं, पूरा रिवीजन आप कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन कहता है कि इलास्टिसिटी, जिसको हम बोलते हैं प्रत्यास्था, स्ट्रेस मैंने बता दिया, स्ट्रेन, प्रतिबल विकृति, हुक्स का नियम, हुक्स का नियम पूछ लेता है एक नंबर में, दो नंबर में या एक नंबर में। हुक्स का नियम क्या है आप डिफाइन करिए, हुक के नियम को आप लिखिए। स्ट्रेस एंड स्ट्रेन का जो कर्व होता है, यह भी दो नंबर में क्वेश्चन आ जाता है, बोल देगा कि स्ट्रेस और स्ट्रेन में आप कर्व बनाओ, तो जो इसका कर्व कुछ इस प्रकार से बनता है, आप इसको देख लेना, समझ लेना, पढ़ लेना, बहुत आसान है। बस आपको कर्व अपने दिमाग में बना लेना है, आपको पता कर लेना है कि अगर इस तरह स्ट्रेस है, इधर स्ट्रेन है, तो फिगर कैसे बनेगा, जो कर्व बनेगा, जो ग्राफ बनेगा, वो ग्राफ कैसे बनेगा। इलास्टिसिटी, प्रत्यास्थता क्या है, स्ट्रेस की प्रतिबल विकृति क्या है, हुक का नियम क्या है, ये आपको बेसिक बेसिक दो दो नंबर में ये क्वेश्चन आपको मिलेंगे अगर आपके एग्जाम में आएंगे तब। अगला जो क्वेश्चन कह रहा, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में कह रहा, आपके टॉपिक का कह रहा कि प्रेशर क्या है, प्रेशर को आप डिफाइन करिए। सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन दो नंबर में आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत बार आया हुआ है सरफेस टेंशन। और फिर जो तीसरा एप्लीकेशन मैं आपको बताने वाला था, चौथा, तीन तो मैं बता चुका था, जो चौथा मैं आपको एप्लीकेशन बताने वाला था सरफेस टेंशन, जिसको हम पृष्ठ तनाव बोलते हैं, प्रेशर को हम दाब बोलते हैं। पृष्ठ तनाव जो होता है, पृष्ठ तनाव का अनुप्रयोग कहाँ कहाँ पर होता है, पृष्ठ तनाव के अनुप्रयोग क्या हैं, ये आपको पता होना चाहिए। पृष्ठ तनाव का अनुप्रयोग इंपॉर्टेंट है, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार बनता है। पृष्ठ तनाव की कभी-कभी पूछ लेगा कि सरफेस टेंशन की परिभाषा आप लिखिए, और कभी-कभी पूछ लेता है आपसे कि जो श्यानता होती है, श्यानता भी पृष्ठ तनाव वाले से चैप्टर से ही आती है, श्यानता को आप डिफाइन करिए, या फिर आप जो सरफेस टेंशन है इसका अनुप्रयोग, पृष्ठ तनाव के आप अनुप्रयोग लिखिए। उसके बाद जो आपके दो और नियम आते हैं, ये, ये भी इंपॉर्टेंट नियम है आपका, केपलर साहब का नियम और ग्रेविटेशनल फोर्स, न्यूटन का ग्रेविटेशनल फोर्स, यहाँ से जी की वैल्यू आपको निकालने को बोल देता है, F is equal to G M one M two upon R square, आपने इसको पढ़ा होगा। यहाँ से जो जी की वैल्यू होती है, जी की वैल्यू आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछ सकता है और जी का मात्रक निकालने को बोल सकता है या फिर आपसे ग्रेविटेशनल फोर्स लिखने के लिए बोल सकता है। तो ऐसा कहीं भी कुछ भी आता है ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए तो आपको ये की पॉइंट याद होनी चाहिए। आप इसको बड़े से लिख करके और एक ब्लैक पेन से आप इसको हाईलाइटेड कर देंगे तो एग्जामिनर जैसे ही आपके इस क्वेश्चन पर पहुंचेगा उसकी नज़र इस पर पहुँच जाएगी और इसको समझते ही वो देख लेगा कि हाँ भाई लड़के ने पढ़ा है, इसको बेसिक पता है, बस आपकी कापी को फिर मोटा-मोटा ही चेक करेगा और केवल इसी की पॉइंट के बेसिस पर आपको नंबर मिल जाएंगे। तो क्या आपको ध्यान रखना है, की पॉइंट पकड़ने हैं हर एक चैप्टर का, हर एक जो भी क्वेश्चन है उसके की पॉइंट आप पकड़ो, की पॉइंट से ही आपको बहुत अच्छा नंबर मिलेगा। उसी प्रकार से केपलर के नियम, केपलर का नियम ग्रहों से संबंधित केपलर ने नियम दिए, तीन नियम दिए, क्षेत्रीय चाल का नियम, कक्षीय वेग का नियम और परिक्रमण काल का नियम, ये तीनों इसके की पॉइंट हैं, ठीक है ना, पता होने चाहिए। कॉन्सेप्ट ऑफ ब्लैक होल आपका ये आ सकता है क्वेश्चन, वैसे रेयरली ये क्वेश्चन एक दो बार ही पूछा गया है, लेकिन आपको पता होना चाहिए concept of black hole, black hole का कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। टॉर्क विथ एग्जाम्पल, टॉर्क क्या है, ठीक है ना, टॉर्क का आपको मात्रक पता होना चाहिए जो न्यूटन मीटर होता है, इसकी value tau is equal to W F into F into D आपकी होती है, ठीक है ना। अब आपको ये बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ें मैं बता रहा हूँ, टॉर्क क्या है और टॉर्क का एग्जाम्पल क्या क्या है, टॉर्क को हम कहाँ पे यूज करते हैं। जैसे अगर हम नल चलाते हैं, आपने नल देखा होगा, हैंडपम्प जिसको हम बोलते हैं, वहाँ पर हम दूर से पकड़ के इसीलिए चलाते हैं क्योंकि दूर से पकड़ के चलाने पे लंबाई लेंथ आर की वैल्यू बढ़ जाएगी तो हमारा फोर्स कम हो जाएगा, और टाउ कांस्टेंट रहने पर फोर्स कम होगा, फोर्स कम करने के लिए हमें दूर पकड़ना होगा। ये हो जाता है टॉर्क का आपका एक अनुप्रयोग, ठीक है ना, जिसको हम आघूर्ण बोलते हैं, टॉर्क को हम आघूर्ण बोलेंगे। इसके एग्जाम्पल आप देख लेना, टॉर्क वाला जो चैप्टर है इंपॉर्टेंट है, इसके अनुप्रयोग, इसके सूत्र, इसका मात्रक बहुत इंपॉर्टेंट है। मात्रक तो मैंने बता दिया न्यूटन मीटर होता है, अनुप्रयोग मैंने बता दिया नल वाला, और परिभाषा आप एक बार देख लेना, परिभाषा भी आप लिख सकते हो, tau is equal to F into D, force और डिस्टेंस के गुणनखंड गुणनफल को, मतलब बल और दूरी के गुणनफल को हम आघूर्ण बोलते हैं। बस हो गया, परिभाषा लिखी, परिभाषा और परिभाषा लिखने में कोई बहुत ज़्यादा समस्या नहीं होनी चाहिए। एंगुलर मोमेंट पता कर लेना एक बार, पढ़ लेना अच्छे तरीके से, दो नंबर में आया हुआ क्वेश्चन है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया मैंने आपको बताया था, मोमेंट ऑफ इनर्शिया जड़त्व आघूर्ण जिसको हम बोलते हैं, इंपॉर्टेंट है। इसके अनुप्रयोग पूछता है डिस्क के लिए, ठोस के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने को बोल देगा, या फिर उसका सूत्र लिखने को एक नंबर में आ सकता है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी आपको पता होनी चाहिए। अगला जो कहता है concept of fly wheel, fly wheel का कॉन्सेप्ट पाँच नंबर में आएगा, अगर आपके एग्जाम में आएगा तो फ्लाई व्हील का कॉन्सेप्ट लिखने के लिए पाँच नंबर में आएगा, और बहुत बेसिक, बहुत आसान, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कॉन्सेप्ट ऑफ फ्लाई व्हील का, तो ये भी आपको पता होना चाहिए मेरे दोस्तों। ये एक दिन पहले वाली क्लास है, बट आपको हर एक क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूँ, आपके पास बहुत टाइम है, बहुत टाइम होता है, छः घंटे, छः घंटे निकालना, और जितने क्वेश्चन मैंने मास्टर क्लास, Alfa Class दोनों में बताए हैं उसको नोट डाउन करते हुए हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना।
हंड्रेड टेन परसेंट पास हो जाओगे दोस्तों और अच्छे नंबर से पास होगे। अगला जो क्वेश्चन आपसे कह रहा, concept of translatory and rotary motion. जो आपका मोशन होता है रोटरी मोशन और ट्रांसलेटरी मोशन, इसको आपको देख लेना है। इसका कॉन्सेप्ट क्या कहता है, इसके रूल क्या कहते हैं। वैसे रोटरी मोशन इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा आपके लिए, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपको पता होने चाहिए। उसके बाद मैंने यहाँ तक आपको बताया था न्यूटन का सर्वात्मक गुरुत्वाकर्षण का नियम। फिर अगला जो नियम आ जाता है स्ट्रोक का नियम, मैंने आपको बता दिया आगे इंग्लिश वाले पोर्शन में। हुक का नियम भी मैंने आपको बता दिया आगे। सीमांत वेग आपको पढ़ लेना है, सीमांत वेग क्या है, रेनाल्ड संख्या क्या है, रेनाल्ड संख्या के बेसिस पर आपको बताना रहेगा कि वेग कौन सा है। श्यानता, मैंने श्यानता वहाँ पर शायद छोड़ दिया था। श्यानता, प्रतिबल, पृष्ठ तनाव की परिभाषा, ये सब मैंने आपको बता दिया है, ठीक है ना। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। घर्षण क्या है, friction most important question. Friction को परिभाषित करिए या फ्रिक्शन पर टिप्पणी करिए, इसके कितने प्रकार हैं। ये क्वेश्चन बना हुआ है, बहुत बार आया है कि घर्षण को परिभाषित करिए और घर्षण के कितने प्रकार हैं, ये आपको बताना रहेगा। और ये क्वेश्चन आएगा तो तीन नंबर में आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है, आपको पता होना चाहिए। दोस्तों अभी तक की चीज़ें आपको कैसी लगी ज़रूर बताओ। चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों को शेयर, वीडियो को लाइक ज़रूर करो। Learning Day कंप्लीट तैयारी फ्री में करवा रहा है तो Learning Day को सपोर्ट करने के लिए आप इतना कर सकते हो और हमारे साथ आप polytechnic entrance exam के दोस्तों को जरूर जोड़ो। एक और इंपॉर्टेंट बात, मैं आपसे 30 सेकंड का टाइम लूंगा। अगर Learning Day आपके लिए कुछ सही कर पा रहा है तो आप नीचे ज्वाइन वाले बटन पर जा सकते हैं, सब्सक्राइब के जस्ट बगल, और आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं विथ मनी। मनी के साथ आप Learning Day को सपोर्ट कर सकते हैं। अब घर्षण क्या है, घर्षण के प्रकार कितने हैं, ये मैंने आपको बता दिया। दूसरा जो आता है क्वेश्चन, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है सीमांत घर्षण। सीमांत घर्षण के दो नियम लिखिए और एक दूसरी चीज़ जो आती है कि घर्षण किस चीज़ पर डिपेंड करती है, है ना। घर्षण डिपेंड किस चीज़ पर करती है, आ, किसी भी पृष्ठ के पृष्ठ की प्रकृति पर और जो इस पर प्रतिक्रिया बल लगता है आर पर। घर्षण इन सारी चीज़ों पर डिपेंड करती है। सीमांत घर्षण के दो नियम आपको लिख देने हैं, बहुत बेसिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सीमांत घर्षण मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है। न्यूमेरिकल भी घर्षण पर आता ही आता है। घर्षण बल कम करने के लिए बाल बियरिंग का प्रयोग क्यों करते हैं, ये आपको दोस्तों पता होना चाहिए। बाल बियरिंग का प्रयोग क्यों करते हैं, अब आप एक बार मुझे बताओगे, है ना। अब अगर दोस्तों आप इतना बेसिक चीज़ भी नहीं बता पा रहे तब गड़बड़ है। बाल बियरिंग क्या करता है, वो सर्पी घर्षण को लोटनी घर्षण में परिवर्तित कर देता है। सर्पी घर्षण के साथ क्या होता है कि सर्पी घर्षण ज़्यादा फोर्स लेता है, इसीलिए हम बाल बियरिंग का अगर उपयोग कर देते हैं तो वहाँ पर लोटनी घर्षण हो जाता है। और आपको ये पता होना चाहिए कि जो सर्पी घर्षण होता है, सर्पी घर्षण का मतलब जो स्लिप करने वाला घर्षण होता है, उसकी जो वैल्यू होती है वो लोटनी घर्षण से कम ज़्यादा होती है और बाल बियरिंग सर्पी घर्षण को लोटनी घर्षण में कन्वर्ट कर देता है, इसीलिए हम बाल बियरिंग का उपयोग करके घर्षण को कम कर देते हैं। एक आपको नियम एक पता होना चाहिए, is is equal to M C square. यहाँ ये आपका न्यू आइंस्टीन साहब का नियम है और आइंस्टीन साहब का यह नियम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक नंबर में ये क्वेश्चन पूछता है ऑब्जेक्टिव टाइप में। सी क्या है, यहाँ पर प्रकाश की निर्वात में वेग है। आपसे न्यूमेरिकल भी आता है इस टॉपिक पर। कार्य ऊर्जा प्रमेय आपको पता होनी चाहिए। एक और जो दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है आपके क्वेश्चन में, एक किलोवाट घंटा बराबर कितने जूल होता है। एक किलोवाट घंटा बराबर कितने जूल होता है, ये कुछ ऐसी वैल्यू हैं जिनको आपको रट लेना है। तीन दशमलव छः गुणे दस की घात छः जूल इंपॉर्टेंट है। आपसे इस पर न्यूमेरिकल पूछ लेता है, न्यूमेरिकल में आपको किलोवाट घंटा में वैल्यू दे देगा और फिर आपको सॉल्व करना रहेगा। तो सबसे पहले आपको उसको जूल में कन्वर्ट करना रहेगा, या फिर कभी-कभी एक नंबर में ऑब्जेक्टिव टाइप में ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि एक किलोवाट घंटा बराबर कितने जूल होते हैं, तो तीन दशमलव छः गुणे दस की घात छः जूल आपका होता है एक किलोवाट घंटा बराबर। ये लो, अगला क्वेश्चन वही आ ही गया, किलोवाट घंटा तथा जूल में आपको संबंध बताना है, तो मैंने आपको बता दिया एक किलोवाट घंटा बराबर तीन दशमलव छः गुणे दस की घात छः जूल, ये आपको पता होना चाहिए। बहुत बेसिक है, बस आप इसको रट सकते हैं, याद कर सकते हैं। शक्ति क्या है, शक्ति मतलब पावर क्या है, पावर का मात्रक क्या है, पावर की बीमा क्या है। P is equal to क्या होता है, W upon T, W क्या है कार्य और टी क्या है समय। अब आप इसको लिख सकते हैं, कार्य और समय के अनुपात को या कार्य और समय के अनुपात को हम शक्ति बोलते हैं। बस आप सूत्र अगर आपको याद है और थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आप लगाएंगे तो आप लिख सकते हैं। जैसे P is equal to क्या होता है आपका W अपान टी, आपको W को पता है कार्य है, टी क्या है हमारा समय है और P क्या है शक्ति। तो आप लिख सकते हैं कार्य और समय के अनुपात को हम शक्ति कहते हैं। अब यहाँ से आप इसका मात्रक निकाल सकते हैं, इसकी बीमा लिख सकते हैं। कार्य क्या है, इसका मात्रक क्या है, वह इसकी बीमा क्या है। आप कार्य को भी लिख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से, बहुत आसान है कार्य वगैरह। ये सारी की सारी चीज़ें ऐसी हैं दोस्तों जो आपको आसान वे में समझ आ जानी चाहिए और आप आसान वे में दोस्तों इसको समझ भी लेते हो, बट आप थोड़ा सा लापरवाही करते हो। तो अभी आपके पास टाइम है, छः घंटे मैं कह रहा हूँ, छः घंटे बैठ जाओ इस वीडियो को देखने के बाद जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने करवाए हैं सब के सब रट जाओ, बिल्कुल घोल के पी जाओ। और अगर कोई डाउट है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, WhatsApp Group पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। कह रहा है यदि किसी पिंड के संवेग को दोगुना कर दिया जाए, संवेग मतलब पी को आप दोगुना कर, अच्छा संवेग क्या है यह भी क्वेश्चन आता है तो इसको भी आप पढ़ लेना। संवेग क्या है इस ये क्वेश्चन आता है और संवेग का मात्रक पूछ लेता है। पूछेगा संवेग सदिश राशि है या अदिश राशि है, ये आपको बताना रहेगा। तो संवेग एक सदिश राशि है। यदि किसी पिंड को संवेग को दोगुना कर दिया जाए, मैंने मान लिया पहले वाला जो संवेग था पी था, आप कह रहा पी डैश दोगुना कर दिया हमने, तो उसकी गतिज ऊर्जा कितनी गुनी हो जाएगी, तो आपको पता होना चाहिए कि जो अगर हम संवेग को दोगुना कर दे रहे तो जो गतिज ऊर्जा है वो चार गुनी हो जाएगी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आया है, रिपीटेड क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन एक नंबर में आ जाता है ऑब्जेक्टिव टाइप में। अगला जो क्वेश्चन कह रहा है न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है, कह रहा है किसी पिंड पर 10 न्यूटन का बल लगाने पर 50 मीटर विस्थापित हो जाता है और यदि कोण 120 अंश है तो किया गया कार्य क्या होगा। ऐसा बहुत आसान सा न्यूमेरिकल अगर आएगा तो दो नंबर में आएगा। कैसे सॉल्व करोगे? सबसे पहले आपको क्या दिया गया है, फोर्स दिया गया है, बल 10 न्यूटन दिया गया है और डिस्टेंस आपको कितनी और डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा, 50 मीटर का हो रहा और कोण कितना बन रहा, थीटा इज इक्वल टू 120 अंश बन रहा। किया गया कार्य पूछ रहा है, कार्य इज इक्वल टू क्या होता है, W is equal to F into D कॉस थीटा होता है। वैल्यू रख दो, एफ की वैल्यू आपको क्या है 10 न्यूटन है, डी की वैल्यू 50 है, इंटू कॉस थीटा, थीटा की वैल्यू 120 है, कॉस 120 अंश की वैल्यू क्या होती है, आप 50 में 10 से मल्टीप्लाई करेंगे आपका हो जाएगा 500 गुणे कॉस 30 को आप क्या लिख सकते हो, कॉस 30 की वैल्यू के लिए देखो आप कॉस 120 की क्या लिख सकते हो आप 90 प्लस 30 लिख सकते हो, कॉस 90 plus theta is equal to minus sine theta, theta की वैल्यू 30 और 30 की वैल्यू क्या होती है माइनस एक बटे दो। अब आपको क्या मिल गया, कॉस 120 की वैल्यू माइनस एक बटे दो मिल गया, कट कर दो माइनस दो सौ पचास और क्या हो जाएगा जूल। यही हो जाएगा कार्य। बहुत आसान सा एक ही सूत्र होता है, W is equal to F into D cos theta. W का मात्रक अगर आपसे पूछता है तो आप लिख सकते हो जूल होता है, या फिर आप यहाँ से न्यूटन इंटू मीटर लिख सकते हो। और W कैसी है, W एक मतलब कार्य कैसी राशि है, तो कार्य आपकी एक प्रकार की अदिश राशि है, ये आपको पता होता है और आपको पता होना चाहिए, ठीक है। फिर ये सेम क्वेश्चन यहाँ पर भी आ गया है, द्रवों में ऊष्मा संचरण किस विधि के द्वारा होता है, ये मैंने आपको बताया। ठोस में आपको पता होना चाहिए, द्रव में आपको पता होना चाहिए और गैस में। ठोस में आपका चालन विधि द्वारा, द्रव में आपका सम्मोहन विधि द्वारा और गैस में आपका विकिरण विधि द्वारा। ये तीन विधियां हैं ऊष्मा के संचरण की, ठोस, द्रव, गैस में, चालन, सम्मोहन, विकिरण। ये आपको पता होना चाहिए। एक नंबर का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, या फिर पूछ सकता है चालन क्या है, सम्मोहन क्या है और विकिरण क्या है। यहाँ से अगर ऐसा क्वेश्चन पूछेगा क्या है तो दो नंबर में पूछेगा, पूछेगा किस विधि के द्वारा होता है तो ये आपका ये एक नंबर में क्वेश्चन पूछेगा। तो ठोस में चालन के द्वारा, ठोस में चालन के द्वारा और द्रव में आपका क्या होता है विकिरण, चालन सम्मोहन के द्वारा, और फिर आपका जो गैस होती है गैस में आपकी विकिरण के द्वारा ऊष्मा का संचरण होता है। ये आपको बेसिक सी चीज़ें हैं पता होनी चाहिए। समतल सतहों के बीच घर्षण गुणांक किन बातों पर निर्भर करता है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसके जो तीन मेन की पॉइंट हैं आपको पता होना चाहिए कि जो घर्षण घर्षण फोर्स होगा वो प्रतिक्रिया बल के अनुक्रमानुपाती होगा और पदार्थ की सतह पदार्थ की रुक्षता पर निर्भर करेगा, ठीक है, और पदार्थ की प्रकृति पर। ये तीन की पॉइंट, हर एक क्वेश्चन का आप की पॉइंट पकड़ना सीखो। की पॉइंट अगर आपको पता है उसके आंसर का, तब आप उसको और ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकते हो और आप उसको और ज़्यादा अच्छे से बना के लिख सकते हो। तो ये तीन की पॉइंट होते हैं सतह के रुक्षता को बताने के लिए कि किस चीज़ पर घर्षण डिपेंड करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर ये क्वेश्चन आएगा तो तीन नंबर में आता है। जब मैंने एग्जाम दिया था तो ये सेम क्वेश्चन आया हुआ था, मैंने बहुत अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन किया था बस की पॉइंट के हेल्प से। सततता का समीकरण इंपॉर्टेंट है, अगर आएगा तो दो नंबर में आपसे पूछ लेता है। तो कुल मिलाकर के आज के इस वीडियो में मैंने लगभग 30 से 35 आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपको पता होने चाहिए। आपको ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की आप जितनी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो उतनी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, क्योंकि प्रैक्टिस ही ऐसी है जो अब आपको लास्ट टाइम में बिल्कुल स्ट्रांग बना सकती है। पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से टेलीग्राम और WhatsApp Group पर शेयर कर दिया जाएगा। अगर आपका कोई क्वेरी है, कोई डाउट है और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ना चाहते हैं, मुझसे पर्सनल जुड़ना चाहते हैं, तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी आपको नीचे मिल जाएगी, आप मुझे इंस्टाग्राम से जुड़ सकते हैं। अगर आपका फिर भी किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन भी कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। polytechnic entrance exam 2024 के साथियों को चैनल से आप जरूर जुड़ें। तो दोस्तों नमस्कार, take care, best of luck. Exam के बाद फिर से मिलेंगे एक दिन बहुत अच्छे तरीके से हम लोग पूरे एग्जाम का एनालिसिस करेंगे और बात करेंगे कि LEARNING DAY के कितने क्वेश्चन आपको अच्छे लगे और कहां-कहां से क्वेश्चन आपको देखने को मिले। नमस्कार, thank you again, best of luck, love you मेरे प्यारे दोस्तों, आप बहुत अच्छे तरीके से पास हो। जय हिंद, टेक केयर।